Hey friends, welcome back to All About Nutrition. मेरा नाम है अर्पित मंगल और गाइस आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा CODLIVEROILCAPSULES के बारे में। सबसे पहले हम जानते हैं CODLIVEROILCAPSULES और FISH OIL CAPSULE में क्या अंतर है। देखिए, जो CODLIVEROIL CAPSULE है वो एक्सट्रैक्ट किया जाता है कॉड नाम की एक फिश के लिवर से, जबकि अगर हम बात करें FISH OIL CAPSULE की तो FISH OIL जो है एक्सट्रैक्ट किया जाता है फैटी फिश के फ्लैश से। देखिए, बहुत सारी फैटी फिश होती हैं, जैसे कि सैल्मन हो गया, टूना हो गया, बाकी के फिशेस के नाम आपको मेरे स्क्रीन पर दिख रहा होगा। तो इन सारे फैटी फिश के फ्लैश से FISH OIL डिराइव किया जाता है। यहां बात हो रही है नॉन वेजिटेरियंस वालों के लिए। अगर आप वेजिटेरियन हैं तो इसके ऊपर मैंने डिटेल में एक वीडियो ऑलरेडी बनाया है जिसमें आप लोगों को साफ-साफ बताया है कि वेजिटेरियंस के लिए बेस्ट ओमेगा थ्री का सोर्स है अलगी ऑयल बेस्ड कैप्सूल्स, ना कि फ्लैक्स सीड्स और वॉलनट्स। फ्लैक्स सीड्स और वॉलनट्स क्यों नहीं आप लोगों के लिए बेस्ट है? क्योंकि अगर आप फ्लैक्स सीड्स और वॉलनट्स खाते हैं तो उससे जो ईपीए और डीएचए आपके बॉडी में जाके कन्वर्ट होता है वो बहुत ही पुअर कन्वर्ट होता है, बहुत ही पुअर कन्वर्जन रेशियो है फ्लैक्स सीड्स और वॉलनट्स का। इसलिए रिकमेंडेड है कि अगर आप वेजिटेरियन हैं तो अलगी ऑयल बेस्ड कैप्सूल्स ही आप लें। एनीवेज, हम कंपेयर करते हैं अब CODLIVEROILCAPSULES और FISH OIL CAPSULES को ओमेगा थ्री के पर्सपेक्टिव से। देखिए, ओमेगा थ्री के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं और ये सारे बेनिफिट्स मैंने ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो में कवर किया है। आप लोगों ने अगर वो नहीं देखा है तो आई बटन पे लिंक है, आप लोग जाके देख सकते हैं। अच्छा, थोड़ा सा मैं रिकैप कर देता हूं ताकि आपको ये वीडियो भी समझ में आए। देखिए, अगर आप ओमेगा थ्री कंज्यूम करते हैं तो वो आपके बॉडी में जाके कन्वर्ट होता है ईपीए और डीएचए में। फिर ये ईपीए और डीएचए के बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं, जैसे ये आपके हार्ट हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, आपके ब्रेन हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, इनमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज है, ये आपके डाइजेशन के लिए अच्छा है, आपकी इम्यूनिटी बढ़ाता है। तो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, इसलिए ओमेगा थ्री सप्लीमेंट आपको लेना ही लेना चाहिए। ये एक बहुत ही ज़रूरी और बहुत ही अच्छा सप्लीमेंट है। अगर आप एक एक्टिव इंडिविजुअल हैं, जिम जाते हैं या कोई भी फिजिकल एक्टिविटी करते हैं, तो ये बहुत ही अनिवार्य है कि आप एक दिन में एक ग्राम ईपीए प्लस डीएचए जरूर कंज्यूम करें। पर बात करें अगर CODLIVEROILCAPSULES की, तो सेवन सीज नाम का एक ब्रांड है जिसके CODLIVEROILCAPSULES बहुत ही ज़्यादा फेमस है। ये इतने फेमस इसलिए हैं क्योंकि ये कोई भी केमिस्ट शॉप पे इजीली मिल जाता है और इसका जो प्राइस है वो तीन सौ रुपये का है। मतलब तीन सौ रुपये में आपको सौ कैप्सूल्स मिलती हैं। पर कैप्सूल की जो कॉस्ट हुई वो आपको मात्र तीन रुपये जाएगी। तो लोगों को लगता है यार ये तो बहुत ही सस्ता सप्लीमेंट है, मैं तीन रुपए की एक गोली एक दिन में ले लूंगा, अपना ईपीए और डीएचए के रिक्वायरमेंट पूरा कर लूंगा, मुझे और कुछ लेने की जरूरत नहीं है। इसलिए ये बहुत ज़्यादा जो है केमिस्ट शॉप के थ्रू बिकती है। पर कभी आप लोगों ने ये जानने की कोशिश की है कि ये CODLIVEROILCAPSULE का जो बॉक्स है उसमें कितना ईपीए और डीएचए आपको एक कैप्सूल से मिलता है? अगर आप गौर फरमाएंगे तो कंपनी ने इस चीज़ की इंफॉर्मेशन कहीं दी नहीं है कि एक कैप्सूल से आपको कितना ईपीए और डीएचए मिलता है। एनीवेज, मैं आप लोगों को बताता हूं कि एक CODLIVEROILCAPSULE से जो कि तीन सौ एम जी की होती है उसमें आपको कितना ईपीए और डीएचए मिलता है। तो एक CODLIVEROIL कैप्सूल में तीन सौ एम जी की जो होती है उसमें आपको मिलेगा मात्र तीस एम जी ईपीए और चालीस एम जी डीएचए, जिसका अगर आप टोटल करेंगे तो वो होता है सेवेंटी एम जी। मतलब कहां मैं आपको एक ग्राम ईपीए और डीएचए लेने को बोल रहा हूं और कहां आप CODLIVEROILCAPSULE से सिर्फ सेवेंटी एम जी ईपीए और डीएचए ले रहे हैं। तो गाइस इसीलिए आप FISH OIL कैप्सूल ही लें। देखिए मार्केट में बहुत सारे triple strength based fish oil capsules आते हैं जिनकी एक कैप्सूल अगर आप लेते हैं तो आपको एक कैप्सूल के थ्रू ही एक ग्राम ईपीए और डीएचए मिल जाता है। और इन प्रोडक्ट्स की जो, अ, ट्रिपल स्ट्रेंथ के ओमेगा थ्री के डब्बे आते हैं इनकी कॉस्ट लगभग छह सौ से सात सौ रुपए जाती है और ये पूरे दो महीना चलते हैं। मतलब एक कैप्सूल आप ले लेंगे, आपकी ईपीए और डीएचए की रिक्वायरमेंट पूरी हो जाएगी। और इस हिसाब से गाइस अगर आप कॉस्ट वाइज कंपेयर करेंगे तो CODLIVEROIL कैप्सूल आपको न्यूट्रिशनल फैक्ट वाइज और कंटेंट वाइज बहुत ही महंगा पड़ा FISH OIL कैप्सूल से। इसीलिए गाइस ये रिकमेंडेड है कि अगर आप एक एक्टिव इंडिविजुअल हैं, आप triple strength fish oil capsule एक दिन में एक ले लें, उससे आपको ईपीए और डीएचए पूरे दिन में एक ग्राम मिल जाएगा। तो गाइज आई होप इन्फॉर्मेशन आप लोगों को अच्छी लगी हो और अब मिलता हूं आपसे अपने अगले वीडियो में। Till then be healthy, take care and जय हिंद।